नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आज जो हमारा चैप्टर है उसका नाम है मानव विकास, human development. यानी कि मानव जो है उसका विकास कैसे हुआ है और क्या-क्या कंडीशंस होती हैं जिनकी वजह से एक आदमी जो है उसका विकास होता है। अब विकास का मतलब क्या है? देखो, जब आपको आपकी लाइफ में सारी फैसिलिटीज़ मिले, आप जो मन चाहे आपका, जितनी आप में कैपेबिलिटी है उस हिसाब से आप अगर काम कर पाओ, ठीक है, उसके लिए आपको फ्री छोड़ा जाए, आपको सारी सुविधाएं दी जाएं, तो वही क्या है आपका विकास है। यानी आप अपने हिसाब से जब सब कुछ कर पाते हो, अपने लिए बेहतर ऑप्शन चुन पाते हो, तो वही है आपका क्या, विकास। अब मानव विकास की एक सिंपल सी डेफिनेशन है जो आपकी स्क्रीन पर लिखी हुई आ रही है, इसको आप अच्छे से याद कर लेना और समझ लेना। देखो, डॉक्टर महबूब उल हक हैं जिन्होंने कि मानव विकास पे बहुत काम किया है, उनकी ही लाइन है, मानव विकास ऐसा विकास है जो कि मानव के जीवन में विकल्पों में वृद्धि करता है और उसके जीवन में सुधार लाता है। ये लाइन कही है डॉक्टर महबूब उल हक ने। वो क्या कहना चाह रहे हैं सिंपली, जीवन में विकल्प लाने का मतलब ये है कि आपके पास ऑप्शन होते हैं बहुत सारे। अगर सिंपल सा एग्जाम्पल इसका ये है, अगर आप पढ़ लिख लोगे तो आप नौकरी कर सकते हो या कुछ भी बन सकते हो। जिस भी चीज़ की आप पढ़ाई करोगे आप उसमें एलिजिबल होते हो। जैसे कि एक पढ़ा लिखा अगर बच्चा एमबीबीएस की पढ़ाई करता है तो वो डॉक्टर बनने के लायक हो जाता है, उसके पास एक विकल्प आ जाता है, एक ऑप्शन आ जाता है कि वो डॉक्टर भी बन सकता है। पर एक अनपढ़ बच्चा डॉक्टर बनने का विकल्प रहता है उसके पास? नहीं रहता ना। तो यही कह रहे हैं ये कि विकास का मतलब ये है कि लाइफ में आपके पास विकल्प हो अलग-अलग कुछ-कुछ करने के। तो अगर आप पढ़ लिख लेते हो, आपके पास सुविधाएं होती हैं, तो आपके पास ऑप्शन भी बहुत सारे हो जाते हैं। उसके अलावा जीवन में सुधार लाता है। तो मानव विकास का मतलब आप समझ गए कि आपके पास बहुत सारे ऑप्शन हो, आप स्वतंत्र हो, आप इंडिपेंडेंट हो हर एक काम को करने के लिए, आपका जीवन जो है वो अच्छा हो, आपका लाइफस्टाइल अच्छा हो, तो वही क्या है, मानव का विकास है। समझ गए? तो मानव विकास बिल्कुल सिंपल सी चीज़ है, जब आपको सारी फैसिलिटीज़ मिलें, ठीक है, आप जो चाहो वो आप काम कर सको, जिस हिसाब से चाहो कर सको, जितनी आप में क्षमता है आप उसका पूरा यूज़ कर सको, तो वही क्या है, मानव विकास है, ह्यूमन की डेवलपमेंट है। मानव विकास क्या है, ठीक है, उसके कौन-कौन से टाइप हैं, उसके लिए क्या-क्या मेन चीज़ होती हैं, तो वो हमें इस पूरे चैप्टर में पढ़नी है। बड़ा सिंपल सा और छोटा सा ये टॉपिक है हमारा। ये हमारा जो चैप्टर है बहुत ही शॉर्ट चैप्टर है, ज़्यादा लंबा चैप्टर नहीं है। इसमें हमें बस कुछ मेन मेन बातें अच्छे से पढ़नी है, समझनी है। तो इस वीडियो को अच्छे से आप देखना, ठीक है, अच्छे से सारी चीज़ों को समझ लेना बस एक बार। देखो, पहला टॉपिक हमारा इस चैप्टर में आता है वृद्धि और विकास। वृद्धि को बोलते हैं इंग्लिश में ग्रोथ, विकास को बोलते हैं डेवलपमेंट, ठीक है। तो विकास और वृद्धि, ग्रोथ और डेवलपमेंट, दोनों चीज़ों में क्या अंतर है? देखो, ग्रोथ का मतलब भी आपने सुना है, भाई ग्रोथ कर रहे हैं, वो आगे बढ़ रहा है यानी कि, और डेवलपमेंट का मतलब भी यही होता है कि चीज़ें आगे बढ़ रही हैं, तरक्की कर रहे हैं। तो अंतर क्या है इसमें?
ग्रोथ और डेवलपमेंट दोनों में अंतर देखो क्या है। वृद्धि यानी कि ग्रोथ जो है वो मात्रात्मक होती है, यानी कि क्वांटिटेटिव होती है, यानी उसे आप जब भी गिन सकते हो आप किसी चीज़ को, अगर उसमें कोई बढ़ोतरी होती है तो वो क्या है, वो है ग्रोथ होना। जैसे कि अगर आप हाइट की बात करो तो आप कहते हो ना कि मेरी हाइट बढ़ रही है, हाइट में क्या हो रही है, ग्रोथ हो रही है, तो दिख रहा है आपको साफ साफ। वो मात्रात्मक का मतलब होता है जो आपको साफ साफ दिखे चेंज होता हुआ। जैसे कि आप जो है आपकी ग्रोथ हो रही है, आपकी हाइट बढ़ रही है, तो हम क्या बोलेंगे, आपकी ग्रोथ हो रही है, ये नहीं बोलेंगे आपकी डेवलपमेंट हो रही है कि आप इतने लंबे हो गए, ठीक है, ये चीज़ हो गई। तो जब भी आपकी हाइट बढ़ती है या कोई भी ऐसी चीज़ होती है जो कि साफ-साफ हम नज़रों से देख सकते हो, यानी उसकी क्वांटिटी में चेंज हो जाए, तो वो क्या है, ग्रोथ है। जैसे कि आपके पास अगर पाँच पेन थे, आप पाँच और पेन लेके आ गए तो आपके पास दस पेन हो गए, तो वो ग्रोथ हो गई पाँच और पेन की, तो आपके पास टोटल दस पेन हो गए। ऐसे ही जब भी आप किसी भी चीज़ को बढ़ाते हो, क्वांटिटी में चेंज करते हो उसके, तो मात्रा जब भी बढ़ेगी, ठीक है, उसका साइज़ कह लो आप या आप उसकी मात्रा कह लो, वो जब भी बढ़ेगा तो वो क्या है, वृद्धि है, वो जो हम साफ-साफ देख सकते हैं। और डेवलपमेंट क्या है, देखो ये मात्रात्मक नहीं होती, ये होती है गुणात्मक। डेवलपमेंट का मतलब है आपके अंदर मूल्यों का बढ़ना, मूल्य मतलब वैल्यूज़। उसमें क्या था देखो, उसमें थी मात्रा का बढ़ना, इसमें है क्वालिटी का बढ़ना, यानी कि जो आपके गुण हैं, गुणात्मक परिवर्तन होना। जैसे कि आपके अंदर वैल्यूज़ हैं, आप लोगों को जो अच्छे से बोलते हो, आपकी स्पीकिंग स्किल्स अच्छी हैं, ठीक है, आप जो है ग्रीट करते हो यानी नमस्कार करते हो, सबको अच्छे से बोलते हो, किसी से लड़ाई झगड़ा नहीं करते, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आपने सीखी तो आपकी डेवलपमेंट हुई, आप क्या क्या हुआ, विकास हुआ है। आप जब पढ़ाई लिखाई करते हो तो पढ़ाई लिखाई आपके माथे पे तो चिपकी नहीं हुई दिखेगी तो नहीं कि आपके जैसे हाइट बढ़ी थी ऐसे पढ़ाई बढ़ी हुई दिखेगी तो नहीं, पर आपकी वैल्यूज़ में वो चीज़ दिखेगी। तो ये होती है डेवलपमेंट। जब भी केवल मात्रात्मक चीज़ बढ़े यानी क्वांटिटी बढ़े सिर्फ, तो वो होती है ग्रोथ। और जब वैल्यूज़ बढ़े, गुण बढ़े यानी क्वालिटी बढ़े, ठीक है, क्वांटिटी नहीं, क्वांटिटी होती है मात्रा में, क्वालिटी जब भी बढ़े तो वो होता है विकास, वो होती है डेवलपमेंट। समझ गए? सबसे मेन अंतर यही है कि वृद्धि में सिर्फ मात्रात्मक चेंज होते हैं और डेवलपमेंट में क्या होता है, जो क्वालिटी है आपकी, जो आपके वैल्यूज़ हैं वो चेंज होती हैं। वृद्धि जो है वो विकास का ही एक पार्ट है, यानी विकास एक एरिया बहुत बड़ा है विकास का, उसमें वृद्धि भी शामिल है। तो वृद्धि और विकास में जो अंतर वो ये है कि वृद्धि में सिर्फ मात्रात्मक चीज़ें होती हैं, पर विकास में ग्रोथ भी शामिल है और उसके साथ साथ वो चीज़ें भी शामिल है जो मात्रात्मक ना हो, जो गुणात्मक हो। समझ गए? तो विकास का ही एक पार्ट है वृद्धि भी। तो वृद्धि और विकास में पहला अंतर था ये। दूसरा अंतर ये है कि जो वृद्धि है उसमें होता है आकार में परिवर्तन, यानी कि शेप चेंज होगी, और डेवलपमेंट जो है उसमें क्या होगा, उसमें मूल्यों में परिवर्तन होगा, वैल्यूज़ में चेंज होगा।
समझ गए? तो शेप में चेंज होना यानी आकार में परिवर्तन होना वृद्धि है और मूल्यों में परिवर्तन होना विकास है। अब वृद्धि में देखो अगला पॉइंट, ग्रोथ जो है उसमें ग्रोथ सकारात्मक भी हो सकती है और नकारात्मक भी हो सकती है, यानी पॉजिटिव भी हो सकती है, नेगेटिव भी हो सकती है। वही सिंपल सा एग्जांपल आपका हाइट बढ़ने का ही ले लो आप। तो हाइट अगर नॉर्मल बढ़ रही है आपकी तो आपकी ग्रोथ हो रही है, पर अगर हाइट जो है वो बीमारियों की वजह से भी बढ़ जाती है। कई बार किसी का सिर लंबा हो जाता है, किसी की गर्दन लंबी हो जाती है, किसी के पैर लंबे हो जाते हैं, इतनी अलग अलग टाइप की बीमारियां हैं, ठीक है। सिर्फ हाइट बढ़ने की बीमारी बता रहा हूँ मैं। तो उससे क्या हो रहा है, शरीर तो आपका बढ़ रहा है, तो वो क्या कहलाएगी, ग्रोथ कहलाएगी, क्योंकि वो गलत तरीके से भी हो रही है पर बढ़ तो रही है ना। तो ग्रोथ का मतलब ये होता है कि वो चीज़ पॉजिटिव भी हो सकती है, नेगेटिव भी हो सकती है। पर अगर हम विकास की बात करें तो वो कभी भी नेगेटिव नहीं होता। अगर मैंने मूल्यों में परिवर्तन की बात की थी, आपने पढ़ाई लिखाई की है, आपने नई चीज़ें सीखी हैं, आपने आपको डेवलप किया है, आपने कोई नई लैंग्वेज बोलनी सीखी है, तो वो क्या है, वो आपका विकास हो रहा है। पर अगर आप गलत चीज़ें सीखते हो, आपने चोरी करना सीखा, तो वो अच्छी चीज़ नहीं है ना, वो नकारात्मक है, नेगेटिव है, तो उसे हम विकास में नहीं गिनते, ठीक है। आपने दौड़ना सीखा, चलना सीखा, ये सारी चीज़ें आपका विकास हो रहा था, पर आप गाली देना सीख रहे हो, आप गलत चीज़ें सीख रहे हो, नेगेटिव चीज़ें सीख रहे हो, तो वो आपका विकास नहीं है। तो वृद्धि में पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों चीज़ें हो सकती हैं, चाहे वो किसी भी तरीके से हो। ग्रोथ होगी, हमें दिखेगी शेप में चेंज हो रहा है, किसी भी चीज़ की मात्रात्मक परिवर्तन आ रहा है, चाहे वो सकारात्मक हो चाहे नकारात्मक हो, उसे हम वृद्धि में काउंट करेंगे, ठीक है। पर जो डेवलपमेंट है, जो विकास है, उसका मतलब ही क्या होता है, पॉजिटिव चेंज, ठीक है। विकास की डेफिनेशन ये है कि पॉजिटिव चेंज होना, सकारात्मक परिवर्तन, नकारात्मक इसमें शामिल नहीं होता। तो सकारात्मक परिवर्तन जब भी होगा, पॉजिटिव चेंज जब भी होगा, तो वो विकास होगा, ठीक है। और पॉजिटिव और नेगेटिव कैसा भी चेंज होगा, वो क्या होगा, वृद्धि होगा। सिंपल सा एग्जांपल आप देखो, आप खुद भी इस वर्ड को यूज़ करते हो, जैसे कि किसी एरिया में सिर्फ जनसंख्या बढ़ रही है, तो आप कह रहे हो यहाँ पे तो यार जनसंख्या बहुत बढ़ गई, बहुत वृद्धि हो गई जनसंख्या की, बहुत ग्रोथ हो गई। पर उस एरिया में जनसंख्या के साथ साथ फैसिलिटीज़ भी बढ़ रही हैं, जैसे कि बिल्डिंग्स बन रही हैं, मॉल्स बन रहे हैं, सड़कें बन रही हैं, तो आप क्या बोलते हो, ये एरिया डेवलप हो रहा है, ठीक है। आपने देखा है कभी एक कॉलोनी है, झुग्गी झोपड़ी है, वहाँ पे जनसंख्या तो बहुत ज़्यादा है, आपने कभी कहा है ये कॉलोनी डेवलप हो गई जहाँ पे झुग्गी झोपड़ी गंदी नालियाँ पड़ी हैं? कहा आपने? क्योंकि वो नेगेटिव चीज़ है, पॉजिटिव नहीं है। जब भी पॉजिटिव होता है तो आप बोलते हो कि डेवलप हो गया है, ठीक है। तो अगर एक सिर्फ पॉपुलेशन बढ़ रही है एक एरिया में, तो वो क्या है, सिर्फ वृद्धि हो रही है, सिर्फ ग्रोथ हो रही है। पर अगर वही चीज़ अगर साथ साथ फैसिलिटीज़ भी बढ़ रही हैं जनसंख्या के साथ साथ, जैसे सिटीज़ डेवलप हो रही है बड़ी बड़ी, तो आप बोलते हो कि ये सिटी डेवलप हो रही है, ठीक है। जैसे गुड़गांव बना, नोएडा बना, फरीदाबाद बना, तो यहाँ पे क्या हुआ, जब जनसंख्या बढ़ी तो यहाँ पे फैसिलिटीज़ भी बढ़ी थी, बिल्डिंग्स बनी थी, नई नई कंपनीज आई थी, तो सारी चीज़ें डेवलप हुई थी। तो सबने क्या कहा कि ये चीज़ डेवलप हो रही है, सेक्टर्स बनते हैं वहाँ पे क्या बोलते हैं, इस एरिया में डेवलपमेंट हो रही है, विकास हो रहा है इस एरिया का, ठीक है। तो ग्रोथ और विकास में यही अंतर है कि ग्रोथ पॉजिटिव भी हो सकती है, नेगेटिव भी हो सकती है, पर जो विकास होता है वो सिर्फ क्या होता है, सकारात्मक। ग्रोथ जो है वो मात्रात्मक होती है, यानी कि आकार में, शेप, साइज में चेंज होता है, और डेवलपमेंट जो होती है उसमें आपको ना दिखने वाली चीज़ें भी बदल सकती हैं, आपके अंदर की वैल्यूज़, आपके मूल्य, वो सारी चीज़ें डेवलपमेंट में आएंगी, विकास में आएंगी, ठीक है। तो मूल्यों में परिवर्तन विकास, मात्रा में परिवर्तन वृद्धि। वृद्धि सकारात्मक नकारात्मक दोनों हो सकती है, विकास सिर्फ सकारात्मक होता है। डेवलपमेंट जो है वो बहुत बड़ा एरिया है, उसके अंदर ग्रोथ भी शामिल है। ग्रोथ जो है वो डेवलपमेंट से छोटा एरिया है, केवल शेप और साइज में चेंज होना क्या है, ग्रोथ है, और डेवलपमेंट में शेप, साइज, वैल्यूज, आपका सब कुछ शामिल है उसी में, ठीक है। अब जब भी पॉजिटिव की बात होगी, पॉजिटिव चेंज की, तो वो डेवलपमेंट होगी, और अगर पॉजिटिव चेंज की बात नहीं है, नेगेटिव भी पॉजिटिव भी कुछ भी हो सकता है, वो है हमारी क्या, वृद्धि। तो ये था हमारा फर्स्ट टॉपिक कि वृद्धि क्या है और विकास क्या है। अब देखो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है मानव विकास और उसके चार पिलर कह लो आप या चार स्तंभ कह लो। चार स्तंभ का मतलब यहाँ पे ये होता है कि क्या चार वो मेन बातें हैं जिनसे वो चीज़ डिसाइड होगी। तो मानव विकास, आदमी, मानव कौन, मैं, विकास मतलब मेरी डेवलपमेंट होना, मेरा मतलब मुझे अवसर मिलना, नई नई अपॉर्चुनिटीज़ मिलना, तो वो क्या है, मानव का विकास होना है। तो मानव के विकास के लिए जो है वो चार स्तंभ बताए गए हैं, वो आपको याद होने चाहिए अच्छे से, इनको अपनी कॉपी में नोट डाउन कर लेना। देखो क्या है, पहला है इक्विटी, यानी समानता कह लो आप या समता कह लो। जब आपको समाज में समान लेवल पे रखा जाएगा, सबको आपको बराबर का दर्जा दिया जाएगा, किसी जाति, किसी धर्म, किसी लिंग के आधार पर आपके साथ भेदभाव नहीं किया जाएगा, तभी तो आपका विकास होगा। हमारे संविधान में भी हमें दिया गया ना समानता का अधिकार, राइट टू इक्विटी, वही है पहला पॉइंट हमारा कि हमारे पास क्या होना चाहिए, राइट टू इक्विटी या समता का अधिकार होना चाहिए, तभी मानव का विकास हो सकता है, तभी ह्यूमन की डेवलपमेंट हो सकती है, जब हमारे पास क्या हो, राइट टू इक्विटी। समझ गए, ठीक है। जब आपको धर्म, जाति, लिंग किसी भी आधार पर जो है कोई भी सरकार हो, चाहे चाहे दूसरे आदमी हो, वो आपके साथ भेदभाव ना करें, आपको ऊंचा नीचा ना माने, तो आपका क्या हो सकता है, विकास हो सकता है। तो पहला स्तंभ क्या है, समानता होनी चाहिए सोसाइटी में, सभी लोग समान होने चाहिए, सबका लेवल सेम होना चाहिए, तब आदमी क्या कर पाएंगे, विकास कर पाएंगे अपना, ठीक है। जैसे पहले के टाइम पे क्या था, महिलाओं को दबा कर रखा जाता था तो महिलाओं का विकास नहीं हो पाया था। पहले के टाइम पे कुछ जातियाँ थी उनको दबा कर रखा जाता तो उन दलितों का विकास नहीं हो पाया था, ठीक है। पर आज के टाइम पे ऐसा नहीं है, आजकल क्या है, सबको इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ हैं, सबको समानता का अधिकार है। तो विकास का पहला स्तंभ कौन सा है, समानता है। सेकंड पॉइंट है हमारा सतत विकास या सतत पोषणीयता, इंग्लिश में बोलेंगे सस्टेनेबिलिटी। सस्टेन का मतलब क्या होता है? जब आप लंबे समय तक टिको, सस्टेन बोलते हैं ना उसे, तो सस्टेनेबिलिटी यानी कि जब आप लंबे समय तक विकास कर पाओगे तो वही है मेन बात, मेन स्तंभ वही है दूसरा। जैसे कि अगर आज के टाइम पे आप कुछ कर रहे हो तो आने वाली पीढ़ी के लिए भी आपको उसे बचा के रखना पड़ेगा। जैसे सिंपल सा एग्जाम्पल है, कोयल पेट्रोलियम का अगर आप यूज़ कर रहे हो, आने वाले कुछ ही टाइम पे वो ख़त्म हो जाएगा, तो उसे हमें फ्यूचर जनरेशन के लिए बचा के रखना पड़ेगा। हम जो पोल्यूशन फैला रहे हैं उसे हमें कंट्रोल करना पड़ेगा ताकि आने वाली पीढ़ी जो है वो भी अच्छे से रह पाए, हमारे जो बच्चे होंगे, उनके जो बच्चे होंगे उनकी लाइफ भी अच्छी हो, वो भी अच्छे से रह पाए। तो ये चीज़ कैसे हो सकती है? जब आप सस्टेनेबिलिटी के साथ यानी कि सतत पोषणीयता के साथ विकास करो। तो विकास का दूसरा स्तंभ क्या आया है? सतत पोषणीयता। सतत पोषणीय का मतलब है कि संतुलन बनाकर विकास करना, यानी कि बिल्कुल कंट्रोल तरीके से, बिल्कुल प्रकृति के साथ अच्छे तरीके से मिलजुल कर क्या करना, विकास करना। तो विकास का दूसरा स्तंभ है कि आगे के लिए भी सोचना, आगे के लिए बचा के रखना चीज़ों को, कंजर्वेशन करके चलना, ठीक है, विकास करना पर तरीके से विकास करना। तीसरा पॉइंट है हमारा मानव विकास का स्तंभ, वो है प्रोडक्टिविटी, उत्पादकता। यानी जब आदमी अच्छे से पढ़ेंगे, अच्छे से लिखेंगे, अच्छे से काम करेंगे तो उनकी क्या बढ़ेगी, प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी। तो प्रोडक्टिविटी अगर बढ़ेगी तो वो सोसाइटी भी बढ़ेगी और मानव का विकास भी होगा। तो बिल्कुल सिंपल सी बात है। तीन बातें हमने पढ़ी अब तक। पहली क्या थी कि सभी लोगों को इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ मिलनी चाहिए, इक्विटी मिलनी चाहिए, समता मिलनी चाहिए, तभी वहाँ पे विकास संभव है। दूसरी बात क्या थी कि सतत पोषणीयता होनी चाहिए, यानी कि विकास ऐसा होना चाहिए जो लंबे समय तक टिके, आने वाली पीढ़ी भी, अगली फ्यूचर जनरेशन्स भी उसका लाभ उठा पाएँ, उसका फ़ायदा ले पाएँ। तीसरा क्या है हमारा, प्रोडक्टिविटी बढ़ानी चाहिए। तो तीसरा पिलर है हमारा मानव विकास का प्रोडक्टिविटी। अगर आप पढ़ोगे लिखोगे, अच्छे से काम करोगे, अपने आप को डेवलप करोगे तो आपकी क्या बढ़ेगी, प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी। तो human development का, मानव विकास का सबसे मेन पिलर एक क्या बनता है, प्रोडक्टिविटी। अब एक और फोर्थ पिलर बचा है हमारा एम्पावरमेंट, सशक्तिकरण, यानी कि आपके पास बहुत सारे ऑप्शन होना। अगर आप पढ़ोगे तो आपके पास ऑप्शन होगा ना कि आप कुछ भी अच्छा कर सकते हो, अच्छी नौकरी पा सकते हो, ठीक है। जैसे मैंने अभी आपको बताया था कि जो बच्चा मेडिकल की पढ़ाई करेगा उसी के पास तो ऑप्शन होगा डॉक्टर बनने का। जो बच्चा अच्छे से पढ़ेगा लिखेगा उसी के पास तो ऑप्शन होगा नौकरियाँ मिलने का। तो यही है एम्पावरमेंट कि आपके पास जो है बहुत सारे ऑप्शन हो, आप सशक्त हो, आप एम्पावर हो, ठीक है, आप जागरूक हो, आपको हर चीज़ का पता हो। तो मानव विकास के चार मेन स्तंभ हैं, ये चारों आपको याद रखने हैं। आपसे पूछ सकते हैं एग्जाम में कि मानव विकास जो है वो कैसे होता है, या उसके क्या स्तंभ हैं। तो आपको यही चार बातें बतानी कि ये चार मेन बातें हैं जिनके ऊपर मानव विकास या human development टिकी हुई है। अब तक हमने दो मेन टॉपिक्स कवर कर लिए हैं, आगे जो कुछ मेन टॉपिक्स बचे हैं वो हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो आप वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन ज़रूर प्रेस करना, क्योंकि उससे आपके पास नोटिफिकेशन जाएगा जब भी हम कोई वीडियो अपलोड करेंगे तब। तो मैंने आपको इस चैनल पे सारा सिलेबस कराया है बिल्कुल अच्छे से, सिर्फ इसी सब्जेक्ट का नहीं, इसके अलावा और भी जो सब्जेक्ट हैं उन सभी का मैंने सिलेबस कराया है। अ, अगर आपको वो सब्जेक्ट भी पढ़ने हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में भी उनका लिंक आपको मिल जाएगा, ठीक है। और आप प्लेलिस्ट में जाकर, अ, वहाँ पे भी सारी प्लेलिस्ट से सारी चीज़ों को देख सकते हो। बिल्कुल इसी तरीके से मैंने वहाँ पे पढ़ाया है, सारी चीज़ें आपकी कवर कराई हैं। आपकी ncert की हर एक चीज़ मैंने कवर कराई है, बिल्कुल छोटे से छोटा टॉपिक भी नहीं छोड़ा है। उसके अलावा जो आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है वो भी कराए हैं, ncert के जो क्वेश्चन होते हैं वो भी कराए हैं, और भी जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं वो भी कराए हैं, आपका जो मैप वर्क आता है वो भी कराया है। तो आपको मैंने हर एक चीज़ यहाँ पे कराई है। बस आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करके प्लेलिस्ट में जाकर सीक्वल में वीडियोस को देखना है, ठीक है। अच्छे से पढ़ाई करो, दिल लगा के मेहनत करो और अब की बार अपने एग्जाम्स में टॉप करके दिखाओ।
अगर आपको ज्योग्राफी के हैंड रिटन नोट्स पीडीएफ चाहिए तो हमें इस नंबर पर व्हाट्सएप करें। आपको सिंपली इस पर ट्वेल्थ ज्योग्राफी नोट्स लिख के मैसेज सेंड करना है। आपको नोट्स बहुत ही नॉमिनल प्राइजेस पर मिल जाएंगे। अगर आप अदर सब्जेक्ट्स के भी चाहते हैं तो आपको ट्वेल्थ लिख के आगे वो सब्जेक्ट मेंशन करना है। जैसे आपको हिस्ट्री की चाहिए तो ट्वेल्थ हिस्ट्री नोट्स, पॉलिटिकल की चाहिए तो ट्वेल्थ पॉलिटिकल नोट्स लिख के मैसेज सेंड करना है। And other details you will get on WhatsApp. Thank you.